हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं गूगल मैप में लुकेशन चेंज करने के बारे में मान लीजिए आपका कोई दुकान है और आप उस दुकान का लुकेशन गूगल मैप पे डाल रखा है और आपका दुकान कहीं दूसरे जगा शिफ्ट हो गया है या फिर लुकेशन मैपिंग करते समय सही से शेप नहीं हो पाया है इस सिचुएशन में आपको लुकेशन चेंज करना पर सकता है इसके लिए आपको Google Map को ओपन करना है यहां पर आने के बाद यहां पर प्रोफाइल आइकन पर क्लिक करना है और यहां नीचे सेटिंग पर क्लिक करना है फिर स्क्रॉल करके नीचे आना है और यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा इसको इनेबल कर देना है उसके बाद यहां पीछे आना है उसके बाद दुबारा प्रोफाइल एकन पे क्लिक करना है और यहां पे यूर विजनस प्रोफाइल पे क्लिक करना है तो यहां पर आपका जो पहले से प्रोफाइल बना होगा करने लगेगा और यहां पर नया प्रोफाइल भी बना सकते हैं तो हम क्या करेंगे प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे यहां से आपका डाइडेक्शन जो भी वह दिखाना शुरू करदेगा ठीक है और यहां से आप मोटोबगेरा इढ़ेट कर सकते हैं तो हमको क्या करना है नीचे स्क्रॉल करना है और यहां ओवर भी में नीचे आना है और यहां पर आने के बाद यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा एडिट बिजनेस इंफर्मेशन तो इस पर आपको क्लिक करना है तो यहां पर कुछ देर प्रोसेस होगा उसके बाद को को कुछ इस तरह से open के आ जाएगा तो यहां से आप जो भी चेंज करना हो आप चेंज कर सकते हैं जैसे कि दुकान का व्ट का नेम अभ डहने कर सकते हैं Business Category यह चैंज कर सकते हैं तो हमको क्या करना है कि लोकेशन चेंज करना है तो क्या करना है इस पेन आइकन पर क्लिक करना है और यहां पर आपका लोकेशन कुछ इस तरह से सो होने लगा फिर नीचे आना है और यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा एड़ेस्ट ठीक है तो इस पर आपको क्लिक करना और अगर आप इस लाइब लुकेशन वाले पर क्लिक करेंगे तो आप अगर सौप पर होंगे तो आपका सौप का लुकेशन यहां पर सोरने लगेगा ठीक हैं तो फिलाहाल हम क्या करेंगे इसको चुम करके अच्छे से सेट करेंगे तो यहां पर कुछ इस तरह से हम कि सेट कर देंगे ठीक है और इसके बाद यहां पर करेंगे डन और अगर अगर यह सेटिंग आपका साइस देना हुआ हो तो दुबारा से आप यहां पर रिसेट करके दुबारा से सेट कर सकते हैं तो यहां पर सेट करने के बाद क्या करना है यहां पर सेव कर देना तो यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर पेंडिंग लिख के आएगा तो 10 मिंट के बाद यह आपका विव दिखाना शुरू कर देगा तो कुछ इस तरह से आप अपना लोकेशन चेंज कर सकते हैं